यह वाना पार्ट पूरा गया गाइस इसका ओ भाई भानक करके इसकी जेन होगा इसका देख रहे हो तो यह गाइस गुड मॉर्णी मैंकर बैक दो यह एपिसोड के ऐसे हो सब सो देख रहे होंगे आप लोग क्या सीन हो रहा है बट आए धिंग थोड़ा कलाना ऐसा हो गया मतलब रात को काफी साधा काम था खेत का पता ही होगा अभी तो फसल होगे रहा काम चलने लेगा स्वा आखे ना इसी हो रखी है नीन भी नी निकल दी तुमरे भाई ने पता ही होगा इसी कांड़ा मेनेच करना गाइस आप से आखी नहीं मिला सो कोई दिक्कत नहीं है अभी मैं यहाँ गर पर हूँ तो नादो के रिटी होते हैं हैं उसके बाद देख सो गई सभी नादो के रि पास एक कोल आया की वह जो रिटीना खेत में चलती नील गए उसका दो दिन के अंदर मतलब दो दिन हो गए उसको एक्सीडेंट हो गया उसको एक्सिडेंट भी पता नहीं क्या हुआ अभी पता लग नहीं होगा आपको कफी जाद अंदेरे मुंआ सो एनिवे मैं बताता आपको कि सीन कुछ ऐसा हुआ था कि निल गाई थी न वह अचनक से रोड़ क्राफ्स करी थी क्या पता ट्रक्वर्क का टक्कर लगा उसको और मतलब उसका पेर ना एक तरस से मतलब फूट गया पूरा खतम हो चुका मतलब कि हिल्ड उल्ट्रा कोई दिक्कत नहीं है बट वह सीन होगा उसके साथ की मतलब चल पाना मुश्किल होगा है ना तो वह दो दिन होगे उसको गेहूं में पड़े हुए तो आई तिंग उसको समपर कर दिया उस चीज के लिए और वह टीम आईगी मॉर्णिंग के लिए मैं आ इंपर्टन इंचान कर इन आपको देने के लिए मैंने सचा व्लॉग शूट करी लेते हैं वर्णा फिर इकत होगा कि आई ने बता ही नहीं और अचानाग चला गया यार सो है निवे अभी बताता हूं मैं आपको सीन अभी टाइम भी हो रहा का मतलब आठ बत की चालिस मिट और नो बजने वाली है सो अभी सोते हैं इंड मॉर्निंग में मिलते आपको फिर उसका रेस्क्यू देखते क्या सीने आगे गया क्या नहीं पता नहीं मैं अभी गया नहीं हूं पर चलेंगे सुबह और फिर बता तो मैं आपको क्या सी देख रहा हुआ इस मतलब पूरी भा एंड आपको लग रहा होगा की मड़ चुका है बटाइटिंग यह जिन्दा है बाट यह देख रहा है उसके पेर वागिरा सब भील रहे है एंड यह इसको निल गाई बोले जाता है वाई क्या बोल रहा हम है इसको नहीं भाई अरे यार निल गाई बोलते कैस इसको एंड वह जो गाउं में रोजड़ा भी बोले जाता है इसको तो देखो गाई किस तरह रिस्क्य हो रहा है इसका काईदे से गाई बच जाने चीए क्योंकि ज्यादा कुछ लगा नहीं है बस यह जो पिछे वाला पार्ट है इसका इसमें थोड़े कीड़े लगए क्योंकि दो से तीन दिन हो गये था ना उसी के करणन ज्यादा अधिक्कत होगी इस पॉइंट को बट आइधिंक यह जिन् गाई रहे हैं ना सो पेरों में रसी बांद कर उसके बाद इसको टेंपो में पहुचाए जाएगा सो टेंपो तो नहीं बोलेंगे इसको मतलब यह वन वीवाक वाले सर के गाड़िया है सो इस गाड़ी में इसको ले जाएँगे क्या पता आप वेंका जो भी है वहां पर ल भी सर खड़े हैं यहां पर सो मतलब इसको अब यहां से पेक करके फिर मतलब क्या पता इनके जो वहां पर ट्रीटमेंट करते हैं ऑस्पटाल रहेगा नहाँ एलिमल एस्पटाल वहां पर जाके ले जाएंगे इनको और इसको वहीं पर उप्चार वगेरा करेंगे इसका है वह वही तीना ने भीज़े हुए यह तोग यह यह तोग यह इने अधर करता हूं वह सामने करता हूं तो अल्व देखिया आप आप इस अधिया यूश्चा क्यों कि इसके टीब में वालों किस तरह से इस निलगाय की मदद की सो एनिवे आपको एसा मतलब कहीं पर भी ऐसे जानवर मतलब थोड़े बहुत डेमेज या कुछ भी एक्सिडेंटली कुछ भी हो जाए ऐसे जानवर आगर आपको मिले तो तुरंत आप वन विपाग वाली टीम को कंफों करें और कोल करें और उनसे बोले लोकेशन बताएं कि यह सीने भाई सो एनिवे व्लोग पसंद आए होगा पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें कमेंट और सब्सक्राइब करना गाई मिलते हैं ने फ्लोंगे तब तक के लिए हैं बाबाई